हेलो गाइस, आज जो ये मेरी रेसिपी है वो है आलू और bhindi ki sabji. एक्चुअली ये बहुत लोग, हर लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं, लेकिन जैसे ये सब्जी आज मैंने बनाई है, मेरे घर पर बनती है, मैंने अपनी रेसिपी को शेयर किया है। तो चलिए आज की ये रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम भिंडी को लिया है और भिंडी को मैंने अच्छे से वॉश करने के बाद दो से तीन बार ये कॉटन क्लॉथ में डालकर इस तरीके से इनके पानी को सुखा देना है। एक्चुअली थोड़ा भी पानी रहने से क्या है, पानी जो भिंडी है वो थोड़ी सी अच्छी नहीं लगती, मतलब तार जैसे खिंचते हैं, वो मुझे नहीं पसंद है। इसके लिए मैं कॉटन के क्लॉथ में इनको करती हूँ। अब देखिए मैं भिंडी के लास्ट वाला पॉइंट, एंड पॉइंट को और जो ये पीछे वाला है बैक वाला, उनको काट के, ये भिंडी मैं ज़्यादा बड़ी नहीं लेती हूँ, जब भी भिंडियाँ लेती हूँ तो मैं मीडियम साइज़ की भिंडी लेती हूँ। और दोनों तरफ से देखिए काट के आपको चेक कर लेना है कि भिंडी खराब तो नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम इस तरीके से काटते रहते हैं और खराब भिंडी भी कट जाती है। तो इस बात को देखने के लिए सबसे पहले हमें दोनों छोर काट के एक बार चेक कर लेना होता है कि भिंडी ठीक है, फिर इस तरीके से काट लेना। एक्चुअली हम थोड़ी और अगर बड़ी भिंडी लेंगे तो वो बीज होने की वजह से उसमें टेस्ट नहीं आता उतना, तो मैं ये वाली जो मीडियम साइज की भिंडी होती है वही चूज करती हूँ। बस इस तरीके से कट करके हम एक बोल में इनको रख लेंगे। फिर मैंने एक आलू लिया है, उसको भी कट कर लिया है। अब हम इसका मसाला बनाएंगे। मैंने यहाँ पर सौ coriander seeds और एक मिर्च, इनको हमें हल्का सा रोस्ट करके फिर दरदरा पीस लेना है। बस अब हम इसको पीसने के बाद कढ़ाई में डालेंगे तेल। अब तेल जो है ये मैंने लिया है मस्टर्ड ऑयल, सरसों वाला ऑयल। इसको हमें अच्छे से गर्म करना है, जिससे कि इसमें थोड़ी सी भी, एक्चुअली क्या है ये थोड़ा सा मतलब आपको टेस्ट में वो लगेगा, तो पहले आप इसके सारे जो झर से होते हैं ना वो निकाल देने हैं, फिर आपको इसको गरम तेल में ही डाल देना है भिंडियों को। अब हल्का सा इसमें फ्राई करना है बस, जैसे ये थोड़ा थोड़ा सा कलर इनका ग्रीन डार्क दिखने लगे तो आप इनको निकाल लें और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अभी डाल दें। तो बस मैंने निकाल लिया है अब इनको। और अब इसके बाद निकालने के बाद अब हम इसी में थोड़ा सा डालेंगे तेल, वरना मतलब कि टू टेबल स्पून के आसपास हमको इसमें ऑयल डालना है। ये भी मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है क्योंकि मस्टर्ड ऑयल में ही भिंडी या कोई भी सब्जी बहुत अच्छी बनती है। इसमें हाफ टी स्पून आप डालेंगे सबसे पहले turmeric यानी कि हल्दी, और हाफ टी स्पून इसमें डालना है आपको अजवाइन carom seeds, और हाफ टी स्पून इसमें डालना है मिर्च यानी कि जो मिर्च पाउडर होता है वो। और बस आलू इसमें सबसे पहले आपको डालना है, इसमें पानी की ज़रूरत नहीं है, इसी में ये बॉईल हो जाएंगे। और Salt आप अपने अकॉर्डिंग डाल लीजिए। बस अब इसको हमें ढककर सबसे ज़्यादा मतलब स्लो जो गैस रहती है ना, स्लो गैस पे इसको रख देना है। जब ये थोड़े से पकने लगे तो एक बार चेक कर लेना है। बस स्लो गैस पे इसलिए रखेंगे कि कहीं जल ना जाए। बहुत बार क्या होता है, हमने थोड़ी भी तेज कर दी तो लग जाती है कढ़ाई में सब्जी, तो वो ध्यान रखना है। अभी देखिए मैंने चेक कर रही हूँ, ये प्रॉपरली अच्छे से मुझे दिख रहा है कि थोड़े थोड़े से पकने लगे हैं और थोड़ी बहुत भी अगर रह गया है पकने के लिए तो वो भिंडी के साथ कंप्लीट हो जाएगा। तो बस अब हम इसको इस तरीके से चला के और इसमें ये देखेंगे कि भाई अगर थोड़ा बहुत आपको लग रहा है कि थोड़ा बहुत कच्चा है तो बस उसको आप हिलाते हिलाते ही चेक कर लीजिए और भिंडी इसमें मिक्स कर दीजिए। अब भिंडी हमारी बस हमें दो से तीन मिनट ही इस भिंडी को भाप में रखना है। अगर हम, और ये मसाला जो मैंने बनाया था वो ऊपर से इस तरीके से डाल देना है, उससे काफ़ी अच्छा कलर और फ्लेवर दोनों आ जाते हैं। और एक चम्मच के आसपास, वन टीस्पून के आसपास मैंने इसमें कर्ड डाला है। दही से क्या होता है कि इसमें फ्लेवर के साथ साथ अंदर तक जो भिंडी होती है ना, उसमें अंदर तक हल्का हल्का सा खट्टापन पहुंच जाता है, तो टेस्ट में ये बहुत ही अच्छी लगती है। आप कभी भी इस तरीके से बनाएंगे तो आपको भिंडी का टेस्ट ही चेंज हो जाएगा, क्योंकि हम इसमें ना टमाटर यूज़ कर रहे हैं, ना प्याज यूज़ कर रहे हैं और ना ही इसमें हमने कोई लहसुन वगैरह यूज़ किया है, तो इसीलिए हम इसमें हल्का सा कर्ड डाल देते हैं। देखिए सब्जी कितनी अच्छी तैयार हुई है बनकर। तो ये टेस्ट लाने के लिए जो हमने मसाले डाले थे उसी से ये अच्छा सा टेस्ट आपको ये फ्लेवर मतलब मिलेगा। तो आपको अगर ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।